हेलो, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। आज हम देखने वाले हैं बिहार आईटीआई में जो है रिजल्ट कैसे निकलता है और भी कई महत्वपूर्ण जानकारियाँ देखने वाले हैं। तो इस वीडियो को जो है अंत तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में बहुत महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलने वाला है, जो आपको कितना मार्क्स का जो है एग्ज़ाम होता है और कितना टाइम दिया जाता है और जो है आपका रिजल्ट जब दिया जाता है तो उसमें जो है किस तरह से rank शो किया जाता है और जो है गर्ल्स के लिए जो है ज़्यादा बेनिफिट होता है आईटीआई में और बॉयज़ के लिए थोड़ा बहुत टफ हो जाता है। तो ये सब चीज़ बहुत महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है, तो इस वीडियो को जो है अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाए हुए, और अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपको आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे, कोई भी अपडेट आए तो। तो सबसे पहले आप जो है इसमें देख लीजिए बिहार आईटीआई का जो है syllabus 2022 में जो है क्या रहने वाला है, यानी कि पहले से जो चलते आ रहा है। तो आप सभी देख लीजिए इसमें जो है कोई ज़्यादा टफ question नहीं पूछा जाता, आपको टेंथ लेवल का जो है question पूछा जाता है। तो आप देख सकते हैं गणित का जो है यानी कि मैथ का जो है 50 question होते हैं, ठीक है। 50 question का जो है मार्क्स होता है 100 मार्क्स का, यानी कि कहने का तात्पर्य ये हो गया कि आपका पर question दो नंबर का होता है। और उसके बाद इसी तरह जो है आपका विज्ञान में यानी कि फिजिक्स और केमिस्ट्री मिला करके जो है वो भी 50 question होता है, वो भी 100 नंबर का होता है। और उसके बाद जो है जनरल नॉलेज, तो ये भी जो है आपका 50 question होता है और जो है 100 नंबर का होता है। तो इसमें जो timing दिया जाता है यानी कि टोटल आपको जो है डेढ़ सौ पर्सन देखने को मिलेगा और डेढ़ सौ पर्सन के लिए जो timing आपको दिया जाता है तो और डेढ़ सौ पर्सन तो होता है, उसके बाद तीन सौ नंबर का होता है। और तीन सौ नंबर में जो है आप जितना अच्छा rank ला सकते हैं, यानी कि जितना अच्छा आप मार्क्स लाएंगे उस हिसाब से आपको rank दिया जाता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है और प्रिपरेशन अच्छे से करना है। टेंथ लेवल का मैथ पूछा जाता है और भी कई जनरल नॉलेज में आप सभी पढ़ते होंगे, वही सब पूछा जाता है, ज़्यादा कुछ रहता नहीं है। और इसमें जो है timing देखा जाए तो आपको जो है दो घंटा पंद्रह मिनट दिया जाता है। तो दो घंटा पंद्रह मिनट का टाइम दे दिया जाता है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे, आ, आपको इतना टाइम में जो है आपको डेढ़ सौ question करना रहता है। तो चलिए ये तो हो गया। और उसके बाद आप समझ लीजिए जो है rank किस तरह से दिया जाता है। तो आप ये देख सकते हैं, ये जो है पिछले साल का जो है एडमिशन स्लिप है, ठीक है। तो इसके माध्यम से आप जो है समझने का प्रयास कीजिएगा बिहार आईटीआई का जो है rank किस अनुसार दिया जाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो है आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दिया गया है, यानी कि डिस्ट्रिक्ट कोड दिया जाता है सबसे पहले, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं चौबीस दिया गया और यूआर कैटेगरी में ये जो गर्ल्स को ज़्यादा बेनिफिट दिया जाता है, यानी कि कहने का तात्पर्य इनका जो है रिजर्व कोटा के अनुसार भी मिलता है और फीमेल कोटा के हिसाब से भी मिलता है और कैटेगरी के हिसाब से भी इनका जो है एडमिशन होने का चांस रहता है। तो इनको तो आराम से एडमिशन हो जाता है, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। तो देखिए इनका जो है सोलह सौ यू आर कैटेगरी में जो है सोलह सौ तिरपन rank था, उसके बाद बी सी कैटेगरी में छः सौ पाँच rank था और आर सी जी कैटेगरी में यानी कि रिजर्व कैटेगरी में जो है एक सौ पचपन था, ठीक है। और उसके बाद देख सकते हैं फीमेल कैटेगरी में जो है यू आर कैटेगरी में आठ हज़ार नौ सौ अड़सठ था और उसके बाद जो है बीसी कैटेगरी में फीमेल कैटेगरी में सत्ताईस सौ सत्रह था। और इसी तरह से जो है देख सकते हैं इनका जो है रिजल्ट, तो इनको तो एडमिशन आसानी से हो गया, ठीक है। तो इनका जो है एडमिशन हो गया, ये स्टडी भी कर रहे हैं अभी। तो ये चीज़ आप सभी जो है ध्यान रखेंगे, जो rank गर्ल्स के लिए तो ज़्यादा बेनिफिट होता है और बॉयज़ के लिए भी। चलिए देख लीजिए, जिससे आप लोग को जो है डाउट क्लियर हो और अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे अभी से। और जो है डॉक्यूमेंट क्या क्या लगता है, तो ज़्यादा कुछ नहीं लगता, आपका जो है टेंथ का सारा मार्कशीट वगैरह होना अनिवार्य होता है इसमें, ठीक है। और जाति आय आवासीय की आवश्यकता पड़ता है और कुछ खास रहता नहीं है। तो आप एक एग्जांपल समझ लीजिए, ये जो पिछले साल का जो है आप देख सकते हैं, Bihar combined entrance competitive examination board औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान प्रतियोगिता प्रवेश परीक्षा 2021, इसमें जो है आपका रिजल्ट कैसे शो किया जाता है। तो आप देखिए इसमें जो है शो किया जाता है, ये तो सेकेंड मॉपअप काउंसलिंग इनका जो है ऑनलाइन में नहीं हुआ था, तो ऑफलाइन में जा कर के जो है एडमिशन हुआ था, ठीक है। तो इनका देख सकते हैं नर-, नरोत्तम कुमार जो है, देखिए इसमें जो है आपको दो तरह से रिजल्ट दिया जाता है। एक हो गया आपका डिस्ट्रिक्ट का जो है यू आर कैटेगरी, ठीक है। तो ये जो है पटना डिस्ट्रिक्ट के हैं और इनका जो है जीरो वन कोड हो गया आपका, यहाँ पर देख सकते हैं। और उसके बाद जो, जो है यू आर कैटेगरी में इनका जो है ग्यारह सौ बावन rank था, ठीक है। और जो है एस सी कैटेगरी में जो है दो सौ सड़सठ rank था। तो इनका जो है rank बहुत अच्छा था पटना डिस्ट्रिक्ट में, तो इनका जो है एडमिशन हो गया आसानी से। ऑफलाइन में जा कर के जो है इनका एडमिशन हुआ, ऑनलाइन में किसी कारणवश जो है नहीं हो पाया था इनका एडमिशन। तो आप सभी को जो है यही ध्यान में रखना है, जो आप जितना अच्छे से जो है एग्ज़ाम अटेम्प्ट कर सकते हैं, यानी कि जितना अच्छे से आप question का आंसर बनाएंगे उस हिसाब से जो है आपका rank आएगा।
और जो है आईटीआई का जो है फॉर्म का लास्ट डेट जो है आपका सत्रह पाँच दो हज़ार बाईस तक है। तो अभी तक अगर आप फिलअप नहीं किए हैं तो कर लीजिए। इसमें टेक्निकल डिग्री बहुत कम समय में आपको जो है मिल जाता है। एक साल का भी कोर्स होता है, दो साल का भी कोर्स होता है, तो ये बेनिफिट आप सभी को मिलता है। तो आप सभी जो है ज़रूर अप्लाई कीजिए अगर नहीं किए हैं अभी तक तो। और जो है इसमें ज़्यादा कोई फ़ीस नहीं लगता है। आपको जो है फॉर्म फिलअप करने में जो चार्ज लगे सात सौ पचास रुपये या जो भी चार्ज लगे, और उसके बाद जो है आपको एडमिशन के टाइम सिर्फ़ और सिर्फ दस सौ अस्सी रुपया ही मात्र लगता है। तो ये चीज़ आप सभी जो है ध्यान रखेंगे। और जो है इसमें जो है आपका जो है दस सौ अस्सी रुपया भी नहीं मिलता है। आप देखा जाए तो आपको जो है बहुत कम, यानी कि जो है पाँच सौ रुपया जो है रिफ़ंड कर दिया जाता है। इसमें जो है आप अगर प्रशिक्षण प्राप्त कर लेते हैं और पास आउट हो जाते हैं तो आपको जो है इसमें से जो है पाँच सौ रुपया जो है रिफ़ंड भी कर दिया जाता है। ये चीज़ ध्यान रखेंगे। और जो है आपको स्कॉलरशिप और ड्रेस का पैसा भी अगर मिलता है तो आपको जो है समझिए तो कोई खर्च लगता ही नहीं है। ड्रेस, किताब, कॉपी के लिए भी जो है तीन हज़ार के आसपास जो है आपको मिल जाता है कॉलेज से, ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेज से मिल जाता है। तो आप सभी को टेंशन नहीं लेना है और आपको टेक्निकल डिग्री के लिए बेफिक्र होकर अप्लाई कर दीजिए। आप टेंथ पास किए हैं या ट्वेल्थ पास किए हैं या ग्रेजुएशन पास किए हैं, क्योंकि इसी डिग्री को अगर पाने के लिए आप अगर जाते हैं बाहर तो बाहर आपको जो है तीस से चालीस हज़ार रुपया मांग मांगा जाता है प्राइवेट कॉलेज में। ये चीज़ ध्यान रखेंगे। और जो है वहाँ का ज़्यादा मायने नहीं रखता है, लेकिन डिग्री तो आपके पास हो जाता है, स्टडी तो होता है प्राइवेट में भी, लेकिन जितना आप खर्च वहाँ करते हैं उसका कोई परसेंटेज देखा जाए तो यहाँ खर्च नहीं होता है, यानी कि जो है आपको तीन हज़ार रुपया जो है कॉलेज से ही मिल जाता है। तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे आप सभी को जो है टेक्निकल डिग्री बहुत कम खर्च में मिलता है, तो इसलिए जो है आप सभी ज़रूर अप्लाई कीजिए और स्टडी कीजिए। और जो है आने वाले दिनों में हो सकता है इसका जो है डिमांड ज़्यादा हो जाए। टेक्निकल डिग्री का जो है आने वाले दिनों में जो है डिमांड बहुत अधिक होने वाला है। और एक चीज़ और देख लीजिए, आप जो है जब एडमिशन लेते हैं, अगर आपका जो है कैटेगरी एससी और एसटी है तो आपका जो है सात सौ नब्बे रुपया ही लगता है, यानी कि एडमिशन चार्ज, ठीक है। और जो है ये ऑल कैटेगरी के लिए जो है उसके अलावे जो है एससी और एसटी को छोड़ करके ऑल कैटेगरी के लिए जो है इतना लगता है खर्च दस सौ अस्सी रुपया। लेकिन जो है आप एससी और एसटी में आते हैं तो सात सौ नब्बे रुपया में ही आपका एडमिशन आसानी से हो जाता है। तो ये सब चीज़ का आपको ध्यान रखना है और जो है अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए और अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए और पास कीजिए और अपना एडमिशन अच्छे ट्रेड में लेने का प्रयास कीजिएगा। तो इनका जो है एडमिशन हुआ था एन सी वी टी में जो है सर्वेयर जो होता है उसमें एडमिशन हुआ था। तो ठीक है, तो आप सभी जो है अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल से ज़रूर जुड़ जाइएगा, जिससे कि आने वाला कोई भी नोटिस हो तो आपको जो है वीडियो के माध्यम से सूचित कर दिया जाए, क्योंकि ऐसे संपर्क कर पाना संभव नहीं होता है। लेकिन आप अगर चैनल के संपर्क में रहेंगे, जब भी वीडियो अपलोड होगा तो आपके पास जो है नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा और नोटिफिकेशन पहुंचने के बाद जो है आसानी से आप देख सकते हैं उस वीडियो को और आपको जो है जो भी जानकारी होगा वो आप सभी को मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो देखने के लिए thank you so much watching this video.